ख़जूर की चटनी बनाने के लिए बीना बीज वाले ख़जूर लेना है और ताजा नारियल गिसा हुआ इसमें हम इक्वल बराबर मात्रा में मिलाएंगे दोनों को मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें थोड़ा सा सिंधानम मिलाए जा सकता है वैसे यह जरूरी नहीं है लेकिन यह चुकि मैं एक बच्चों के लिए एक सॉस स्नैक्स के रूप में बना रहा हूं जो ब्रेट के साथ या किसी भी चीज के साथ उनको दे सकते हैं और मैंने पूहना हुआ जीरा एक चमज डाल दिया है उसका पाउडर और थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसको मैं मिक्सी के जार में पीस रहा हूं मार्केट में सॉस के नाम बें बहुत ही केमिकली प्रोसेस केचप अगरा मिलते हैं जो की अनहल्दी होता है और यह एक बहुत अच्छा अटर्नेटिव है थोड़ा हेल्दी भी है यह टेस्टी भी है जो नारेल जो है हमारा एक नैच्रल एक क्रीमी टेक्शर देरा इसके अ अब बीच बीच यह थोड़ा पाने मिला के इसको देख सकते हैं और अच्छे से पीस लेजिए इसको फाइनली और फिर यह हमारा रेडी हो जाएगा और मैंने इसको पीस लेया है अब मैं इसको आज मैंने एक्चुली मुझे बनाना था इसका सौस का ही वीडियो लेकिन मैंने बुट्टे का जो एक बॉइल करके मैं इसके साथ सर्फ करूंगा उसकी वीडियो नहीं बनाई है बट वह बहुत जिंपल है आप कॉर्ण को स्ट पीम करके इसको वाइल करके सके साथ सर्फ कर सकते हैं। क्योंकि मैं इसको रोच नहीं करता हूं और मैंने इसको सर्फ किया है। तो यह लबबग हमारा रेडि हो गया है और मैं इसमें एक चीज और इंग्रीडेंट एड़ करने वाला हूं जो इसको थोड़ा इसके टेस्ट को और ही टेस्ट फुल बनातेगा और कुछ बूले मैंने लेमन की निम्बो की डाली है और एक तो चुटकी मैंने कांडी में टाल रहा हूं बहुत ही लिटल बिट यह भी धन्यवाद थैंक्स पर वाचिंग और मिलूंगा मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंट्रेस्टिंग नैच्टरल रेसिपी के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद नमस्कार देखते रहे स्पेकिंग नेचर थैंक्यू सो मच